असमी मेरी आखों में आखे डालो चुप क्यों हो बिटा बोलो कुछ दरो मत डड़ तो लगेगा न मैडम आपके यूँ मैं जो कर रही हूँ तुमारी बलाई के लिए कर रही हूँ पर मैडम मैंने कुछ नहीं है मैडम मैंने कुछ नहीं है सारी गल्दी उसकी है उसकी मतलब किसकी सारी गल्दी भगवान की है मैडम भगवान की वज़े से यह सुब हुआ है ऐसे क्या देश में बिना पलग जुपकर आपसे नहीं मांगी तो किससे मांगोंगी जवाब तो कभी दोगे नहीं लेकिन जो मांगा है वो तो देना पड़ेगा न धमकी नहीं दे दियू प्राथना कर दियू सुननी तो पड़ेगी चाली साके 25 दिन पूरे हो गए बस 15 बाकी है अब आपको मेरी दादी को भी ठिक करना है और हमें अमी भी बनाना है दूसरे के चूते में पैर जमाना आसान नहीं होता है जी आपके पुरानी वाली नौकरी ही अच्छी थी आप उसके कहें पर मत जाईए अपने हालाग के हिसाब से चलिए कोशल जी मैंने सब हिसाब लगा लिया है फरीदा तरक्की का पहाड चड़ना है तो जूते भी उसी हिसाब से पहनने पढ़ेंगे करिये जो करना है लेकिन देखना एक दिन पच्टाएं गया अपने पेरोपर खुद कुलाडी मार रहे है अपने पेरोपर कुलाडी तो एक ही बार मारी थी मैंने बारा साल पहले जब तुस्से शादी की थी अब वो मार जहल के इतनी अकल तो आई है कि कभी किसी से मात ने तो मैं भी आपको उसी तजुर्बे से समझा रही हूँ अपना तजुर्बा घर संबालने में इस्तमाल कर, मेरे काम दंदे में नहीं, देख मैं तुझे ना समझा अरे अस्मी, सुबह से कहा गए अब थी, आप शाकल दिखा रही है क्या, अस्मी सुबह से बार थी, और तुमें कोई फिक्र ही नहीं है खेलने गई थी, और आपको कब से पढ़ी अस्मी की, घर आके ये तक तो पुछन ही कहा है वो पंचिन मतलो, आ गया की जुबान बोलो, क्या चीए, कुछ ने चीए अच्छा हाँ, दादी, हमारा मिशन जल्दी पूरा होने वाला है पचेस हो गए, बस पंदरा बाकी है, वो भी गए, तो सबका भला क्या, खुसर खुसर चल रही है? खुशी अमा अच्छा, चल, कुछ खा ले, खेल खेल के भूख नहीं लगती तुझे नहीं अमा, आज मुझे बिलकुल भूख नहीं है, क्याकर आज मुझे इतनी खुशी है, क्या मेरी भूख मरी गई ऐसे क्या खुशी मिल गई तुझे? ये, ये जूते कहां से लाई तू? ठीक है, अब मैं कुछ नहीं पूचूँगी तुमसे, तुम्हे मेरी एक बात मानने पड़े की, तुम्हे ये सारी बात है ना, पोलिस, पोलिस, नहीं, मैंने कुछ नहीं की तुछ नहीं है, मैंने कुछ नहीं है, मैंने कुछ नहीं है, मैंने कुछ नहीं है, मैंने कुछ न करना पड़ेगा, समझ रहा हूँ? सॉर्ड, बैटो देखो, असमी मैं तुम्हारी बलाई के लिए ही कर रही हूँ अब जो मैं बोलूंगी, वही करना पड़ेगा नमस्कार आदाब, Crime Patrol सतर्क के Black Headlines अद्याई के आज के अपिसोड में आप सब का स्वागत है कहते हैं के बच्चों का मन गीली मिटी के समान होता है अगर अच्छाई के सांचे में ढालो, तो वो हमेशां सही रास्ते परी चलेंगे पर बच्चों को बहका कर उनसे गलत करवा लेना भी एक विपरीत कला है और जब बच्चे गलत को सही मानना सीख जाते हैं तो उन्हें अच्छाई का रास्ता दिखाना दुनिया का सबसे मुश्किल काम होता है ये साल 2019 का एक ऐसा केस है जो आज भी इस मुश्किल दहलीज पर है आप सोच रहे होंगे कि उस कमरे में एक बच्ची और उसमाइला के बीच में ऐसा क्या चल रहा होगा जो हमें और हमारे बच्चों को ऐसी परिस्तितियों से बचने के लिए सदर कर सकता है दरसल वहां 11 वर्षी असमी का काउंसलिंग सेशन चल रहा था और उस काउंसलिंग के बाद जो सामने आया उसने सिर्फ स्कूल एथारिटीज को ही नहीं बलकि पूरे देश को अचंभे में डाल दिया था देखो हमारे बीच में जो अभी बाते हुई वो अभी किसी से मत दिसकस करना है मैं अभी आती हूँ नंदिनी जी अवाज दो सेशन एक मिनिट सिर्फ बहुत अरजन कॉल करने है मैं एलन्सी पब्लिक स्कूल में रेगिलर सेशन्स करती हूँ आज एक बच्ची का काउंसलिंग कर रहे थी असमी जब काउंसलिंग कर रहे थी जो सच्चा ही पता चला उससे में दंग रहे थी Silence असमी बेटा इदर आना मेरे पास असमी जब एक रहे थी ऐखे एक रहे ठाई एक रहे थी जब को हलो सर मैं नंदीनी सुर्वाना मैंनेहिपो फोन किया था अबच्ची एसमी का है अब वह अपने क्लासरूम है सर मैंने उसको समझा दिया के वो किसी से कुछ ना का यह मने श्कूल अथोरीटिस को भी कुछ नहीं बोला है आइछली मुझे लगता है अथोरीटिस में कोई कालप्रेट हो सपता है पुड अथोरीटिस में? जी क्यों एक नहीं है सिर असमी बोल रहे थी उसके उपर 25 से भी जादा लोगों ने शोशन किये वाट? छोटी बच्ची पर 25 से जादा लोगों ने शोशन किये जी जैसे आपकी चॉइस है ठीक वैसा ही फ्लैट है हमारे पास और वो भी एक दम प्राइम लोकेशन पे सॉरी सिख अब लोग एक बर जा करके वो फ्लैट देख लीजे कोशल जी इंको वो कुटब नगर वाला फ्लैट दिखा दो जी सेट अगर आप लोगों को पसंद आ जाता है तो आगे की बात सॉरी सेट घर से बार बार फोन आ रहे हेलो तुझे कितनी बार बताया है मुझे परेशान मत किया आकर काम के वक अरे सुनिये तो असमी के स्कूल से फोन आया था आपको और मुझे तुरंट वां बुलाया है तुरंट बुलाया है कहीए असमी ने फिर से कोई शरारत कर दी क्या असमी बेटो आपने मुझे जो जो बोला है ना, वो सब ये अंकल को बता दो, दरो मत, बोलो बिटा तुक डरने के ज़रूरत नहीं है, हम यहाँ पर आपकी मदद करने आए, आप हमें सब कुछ सच-च बता मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है आपको घर जाना है ना, अमा पापा के पास, है ना, तो उनको तामने यहीं बुलवा लिया है, अभी आपसे मिलवा देंग उनको, लेकिन पहले आप हमें बताओ, कि आपके साथ क्या गलत हुए, इसने गलत किया, कौन थे बोलो, क्या नाम है मेरे साथ कुछ० बुरानी वाई युair ॉप साथ असमी, ये क्या बोल रहे हो तूम? अबने अच्छा नहीं क्या माडम, अब मैं आपकी बादों में कभी रहूंगी अब मैं आपकी बातों में कभी नहीं आँगी अश्मी ये क्या बोल रहे हो तूमaan एक नोट प्लेस असमी पिटा क्या है सच है नंदीनी मैडम ने बताया कि आपने उनसे कहा है कि आपके साथ एक दो बार नहीं कई बार गलत वह कई लोगों ने गलत किया क्या सच है? आपने असा का? नहीं अंकल नंदीनी मैडम जूट कह रही है सर असमी अपने बयान से मुकर चुपी थी लेकिन कांसलर नंदीनी के साथ कह रही थी कि असमी का शोशन हुआ था अगर नंदीनी की बातों में सच्छाई थी तो यह केस वाकई में बहुत गंभीर था आ ऐसे में पुलिस ने इस मामले में बहुत ही समवेदन शीलता के साथ तहकीकात करने का फैसला किया बच्ची के साथ कुछ गलत हुआ या नहीं हुआ ये पता लगाना हमारी ड्यूटी है मेडिकल करवाले हो सकता है असमी डरकी वैसे सच ना बोल पा रही है अधर देखिए पहले कम तमाशा नहीं हुआ है अमारे बेटी के साथ आप सोचिए सर लोग तरह तरह की बाते करेंगे सर और जरा सोचिए असमी पर क्या गुजरेगे इन सब बातों से एका कोशल आप असमी को ख़र ले जा सकते हैं जी सरी मुन्नी देख कितने सुन्दर जूते हैं हा कितने सुन्दर हैं तो कलर भी बहुत अच्छा है तेरे पापा ने दिलवाए क्या सोच रहे हैं सर्थ क्या समी सच बोल रही है जोट और कांसलर नंदनी जूट क्यों बोले की असर लेकिन सोचने वाली बात यह है कि नंदनी को एक अंजान आदमी कॉल करता है और असमी का नाम लिए बिना वो एस उसकूल के किसी स्टुडेंट के लगातार सोचित होने तो मैं आपको नहीं बता सकता नाम नहीं बता सकता तो मुझे फोन क्यों किया क्योंकि आप LNC पब्लिक स्कूल के बच्चों को गृप कांसलिंग देने जाती है ना उस गृप में एक बच्ची ऐसी भी है जिसका काफी लंबे टाइम से शोशन हो रहा है क्या किस बच्चे में मैंने एक टॉपिक डिसकस किती गुड़ टैच और बैड टैच यादे आप सबको आचा आज तक उस सेशन के बाद किसी ने बैड टैच महसूस किया है कहा दर दो रहा है बिटा दर नहीं मैरम मुझे कै़धडनी हो रहा जबकि हो सकता है वो बच्ची इसी स्कूल की को दूसरी मसी हो सकता सर Prime Manish क्योंके नंदीनी ने ना सिर्फ ये कहा क्या लिए इसको सवशन के बादे में मुझाए बलके वो दावे के सब यह बही आग हु हमें सबसे पहले उन लोगों को ढूंडना होगा जो उस मासूम बच्ची का सोशन कर रहे थे और उन्हें ढूंडने का जरीया है वो कॉलर जिसने नंदनी को कॉल किया सर अगर अपके यही मानना है तो फिर हमें अस्मी का मेडिकल जल्दी करवा लेना चाहिए हाँ लेकिन अस्मी के बयान रोसके माबाप की मर्जी के बिना अनिश अभी तक इस बात के बारे में स्कूल के प्रिंसिपल, नंधनी और अस्मी के माबाप के अलाबा किसी को नी बता बच्ची का मामला है तो जो भी करो ठोड़ा और एहतेयाट किसे पइट सब असमी, अब रोने से क्या होगा? ऐसे तो ये सब हुआ नहीं होगा. तुने उस मैडम को क्या भोला? जो उसने इतना बड़ा हंगामा खढ़ा कर दिया? अम्मा वह मैडम बहुत चलाके मुझे भूल भूलकर बर्शान कर दिया अरे पर तुने उस मैडम को भूला क्या भूल बाबा मैंने उस मैडम को भूछने बोला वो जूट बोल रहे थी अम्मा मालू में तुमको भी सब कुछ जानना है लेकिन अभी तुम्हारी घंटी का जवाब देने की अशलत में नहीं है हम हा बेटा तुम ब---- हालो औरसल तु एक गंटे का बोलके गया था ना तू अबही तक से office नहीं आया हा सेट मे वे म म.. फोन किया था उसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता है और उसने जो बोला था वो सही निकला अगर आप सही बोली हैं सच बोली हैं सर मैं हंडेड परसें सच बोल रही हूं अस्मीन आपको यही बोला था कि उसके साथ 25 लोगों ने ऑसे 25 से भी ज्यादा लोग सर एक्जेक्टली यही बोला था, कि पच्छी से जादा लोग नहीं, वो उसने कुछ ऐसा बोला था कि उसके साथ कई लोगों ने गलत कर चुके है उसने बोला कई लोग गलत चुका? जी तो आपको ये कैसे लगा कि फिर 25 लोग हो सकते हैं ये उसे जावा लोग हो सकते हैं सर वो बात करते वक्त कुछ 25 करके बोली फिर चुप हो गई तो मैंने अंदाजा लगाया तो आपका कोई और अंदाजा जिससे हमें उन 25 लोगों के बारे में कुछ पता चल सके उनका नाम कोई क्लूब नहीं सर सर मैं जानने की बहुत कोशिश के थी पर असमी न हाँ सर वो बात करते वक्त उसने किसी का नाम लिया था शायद किसका नाम बल्लू बल्लू या बल्ली ऐसा कुछ और ये नाम आपको अभी अचाने कैसे याद आ गए सर उस टेम पर इतना सब कुछ हो गया था और ये नाम को लेके मैं उतना शौर भी नहीं थी पर वो कुछ बल्लू या बल्ली ही था अभी आप शौर? ये सर पर उसने एक ही बार बोला था फिर उसके बाद उसने किसी के बारे में कुछ नहीं बताया अरे मुन्नीक देखो मैं क्या लेया तुमारे से चाकलेट बल्लू या बल्ली? जे इस नाम के किसी शक्स को जानते हैं? शायद आपकी कुछ जान पहचान का? नहीं सब ऐसे किसी आदमी को मैं नहीं जानता देखे आ बले नहीं जानते हो लेकिन काॉंसलाल अन्दली ये दावे के साथ कह रही है कि असमीनों से बताया कि उसके शाह साथ दुशकर्म करने बालों में से किसी एक का नाम बल्ली या बल्लु था आप पर असमी के साथ ऐसा कुछ हुआ अगर असमी के साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ तो वो कौन था जिसने कॉंसलन अंदनी को फोन किया साम मुझे ना कुछ समझ नहीं आ रहा है एक अप ठंडे दिमाग से सोचे याद करिए शायद किसी से आपका कुछ जगडा हुआ पोई ऐसा शक्स जो आपको और आपके परिवार की बदनामी करवाना चाहता है बदनामी करनी की सोची होगी उसने असने उसे ऐसा क्या मिला है मेडिकल एक बार साम परिशान मत होगी हम समझते हैं मामना सेंस्टिव है बात लीक नहीं होगी एक्स्यूज में अगर नंदनी की बास सही है उन में से किसी एक शक्स का नाम बलू ये बली हो सकता है असमी के स्कूल घर सारे अरिये में पता करो जो जो बलू और बली नाम के शक्स है सब की डिटेल्स निकलो हम बोल अरे तुझे कहा ना मुझे बच्ची नहीं चाहिए जवानी तो बीबी ने बिगाड़ दी अब भुड़ापा नहीं बिगाड़ना है मुझे अरे बुड़ापे में लाठी की जरुरूरत होती है और जब लाठी मिल जाएगी ना तो मुझे फोन करना समझा है अँआ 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 मैं ठीको दादी अब मेरी फिकर मत करो अब अपनी सर्थ मत जहाद दो मैं ठीको अँआ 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 सिर्फ आप ही नहीं अँआ इसमी की फिकर करने को मैं भी उसकी अम्मा हूँ यह देखिए सौरी लिख कर गई है अब क्या मतलम निकालू में इसका सौरी अम्मा यह असमी के ही लिखे हुए शब्द थे पर वो उन्हें जुआ क्यों नहीं दे पाई आखिर क्या चल रहा होगा उस मासूम के जहन में और सौरी तो पच्टावे का प्रतीक होता है तो फिर असमी को किस बात का पच्टावा था नंदनी के मताबक असमी के साथ दुशकरम किया जा रहा था और अगर यह सच था तो क्या एक पीड़ता खुद को कोस रही थी और अगर नहीं तो फिर उस सौरी अम्मा के पीछे उस बच्ची के भाव क्या थे इस केस को डील करना पुलिस के लिए बिलकुल आसान नहीं था और फिलहाल वो नंदनी द्वारा बताये उस आदमी को ढून रहे थे जिसका नाम बल्लू या शायद बल्ली था जी नहीं फिलाल असमी ने कुछ एक्सेप्ट नहीं किया है लेकिन नंदीनी नी जो किया है वो एक में पुसर चाहिए पुलिस असमी के स्कूल, घर, महले, हर जगा बल्लू और बल्ली नाम के आदमी का असमी से कनेक्शन ढून रही थी लेकिन इस केस को सही डिरेक्शन देने के लिए पहले ये जरूरी था कि असमी का मेडिकल टेस्ट करवाया जाए जिसके लिए पुलिस लगातार असमी के पेरेंट्स पर दबाव डाल रही थी कुषिश के ना तो तेरे पैर कार दूगा पैर क्यों गलाई कारतो ना अभी हम कभी पीछे मुड़ के नहीं देखेंगे फरीदा हम साथ मिलके ये घर बसाएंगे अपने होने वाले बच्चों के साथ क्या सोच रहे हैं जो पिछले बारा सालों से मेरा कलेजा काट रहा है क्यों देखे थे हमने वो सपने वो सपने नहीं होते तो अस्पी देखो जो बीट कया है उसे याद करके हम आज नहीं वगल सकती है हर अन्जाम के बाद एक नहीं शुरुआत करने पड़ती है हिम्मत से काम लग पुलिस हमारे और अस्मी के साथ हैं अस्मी का मेडिकल करवा लेते हैं और अस्मी के केस में भी उसके माता-पिता फरीदा और कॉशल के पुराने जखमों के निशान पुलिस के सामने आने वाले थे सर लाला को बलू या बल्ली नहीं मिलाया जिसका अस्मी के साथ कोई कानेक्शन है लेकिन कोशल के परोश्यों से खबरीने के इंफोमेशन निका लिए फिर उसी इस्त्री वाले ने बताया कि आदमी अस्मी फरीदा और कोशल के बारे में पूछ रहा था बाई सार ये रड़की वही है ना जिसके मावाख अलग अलग धरम से हैं वो आदमे कौन हो सकता है फिलाल इसका कोई लीड नी मिला हो सकता है कि वो गंदनी को कॉल करने वाला कॉलर हो या पर रस्मी के साथ दुश्करम करने वाला पर ये जो भी था वो फरीदा और कोशल के अलाग अलाग माजब होने के बारे में क्यों पूछ रहा था इस बारे ने फरीदा और कोशल से बात की मेंSir, फिलाल उनसे बात नी किये लेकिसर उसे एस्त्री बाले ने एक और बात बता है सब्सक्राइब प्रेस्ट के अई सरासमी अच्छी अक्टिव है भी काफी लम्मे टाइम्स बच्ची कह इतने अर्से सशोषन हो रहा है और वो लगातार जुट वो लगी असमी बेटा आपको बिल्कुल घबराने के जुरूरत नहीं है हम है ना के साथ बिल्कुल डरने के जुरूरत नहीं है हम है ना दरो मत बता आपके साथ यह सब किस ने किये दंदनी मैंड़ो को क्या नाम बताया था अपने बल्लू या बल्ली ऐसे कुछ नाम बताया था न जो होना था हो गया लेकिन अब तुम ये बातें किसी और को नहीं बताओगी किसी को भी नहीं अस्मी पाप बेटा दोरो मत उनको बताओ को ने जिसमे तेरे साथ बोलो बेटा बेटा ऐसा कौन है वो जिसका नाम तु नहीं बता पारही बोल अस्मी कौन है वो आखिर अस्मी की चुपी की वज़ा के है आपको कुछ तो अंदाजा होगा किसी पर तो शक होगा आपको आप कुछ समझ में नहीं आ रहे ते कौन होगा जिसने हमारी बच्ची के साथ ही से आपके घर के बाहर जो गनेश है इस्त्रीवाल कुछ दिन पहले वहाँ एक आदमी आपकी बेटी अस्मी के बार में पुछ रादी कौन आदमी ये तो गनेश भी नहीं जानता है लेकिन वो जो भी था वो इतना जरूर जानता है कि शादी से पहले आपका और आपकी बीबी दोनों का मज़बा लगता हो सकता है वो आपका ये आपकी बीबी का कोई ऐसा रिष्टेदार हो जो नहीं चाहता था कि आप दोनों की शादी हो साब ऐसे तो फरीदा के भाई को इतराज था हमारी शादी से लेकिन उनकी तो डेथ हो गई है और आपकी पहली बीबी उसे कोई इतराज नहीं था आप अरी टक नहीं दे सकती। तुमको नहीं दिख रहा है में भी काम कर रहे हूं खुद को ले सकते हो ना Пон या ड तो आपकी पहली बीवी सरीटा से डिवर्स लेने की एक वज़ा ये भी थी, उसे बच्चा नहीं हो रहा था सबसे बड़ी वजा सरीदा का स्वबा हो था साहब बहुत जगडालू थी वो और ये बारा साल पहले की बात है साहब इससे असमी के साथ जो है उससे क्या वास्ता सर शायद कोई वास्ता हो वो आदमी इसके बारे में गणिश बता रहा था वो सबता है कोईसल की पहले बीवी के साथ उसका कोईस तालूप हो उस आदमी को ढूड़ना था पड़ेगा और उस कॉलर को भी जिसने कॉंसलन अंधरी को फोन किया था वो वाक़ी असमी का स्षुप्टिन तक है जिसने शायद पाता है कि असमी के साथ ये दुशकम किसने किया था सर लेकिन कॉलर को ढूड़ने को जरिया भी तो रज़र नहीं आ रहा मने इस जरिया ढूड़ना पड़ेगा क्योंकि कोई एक बल्लू या बल्ली नहीं है 25 से जादा लोग ने जोने बच्ची के साथ दुशकम किया और ये कोई भी हो सकता है असमी के महले रिष्टेदारों में स्कूल में से कोई भी हो सकता है गुज जाओ और पता लगाओ साफ का मैं काउंसलेन अंधनी से मिलता हूँ शायद उस्टे के क्लू मिले सर उस दिन जब मैं असमी से बात कर रही थी वो एक ऐसी चीज बोली जो बहुत अजीब था क्या बोला सर पहले तो लगातार बोल रही थी इन सब चीजों में उसकी कोई गलती नहीं है फिर बाद में अच्छानक से उसने एक चीज बोला सारी गलती बगवान की है बगवान की गलती? हाँ सर मैंने कोशिश की यह जानने के लिए उसने ऐसा क्यों बोला पर उसनों कुछ नहीं पता है एक मासूम बच्ची है जिसके साथ पच्चीज से जादा लोग दुशकरम कर रहे थी उस गलती को बगवान की गलती क्यों बोले की? सर पूस्ताज में यह भी सामने आया कि अस्मी अकसर एक मंदिर जाया गड़ती थी मंदिर? सर सर अस्मी के स्कूल में एक प्योने जिसका नम बल्लेश्वर है और पता चले है कि उसके घर वाले उसे बल्ली भी कहते हैं ना सर घर पे मुझे बल्ली कहके बुलाते हैं लेकिन जो आप सोच रहे हो गलत सोच रहे हैं सर सही क्या तू बोल? तेरे डर की वैसे अस्मी चुपैन सर आप गलत सोच रहे हैं मैं वो नहीं सही बोल ला, क्योंकि तू अकेला नहीं था, तरे साथ और भी बाट लोग था, कौन थे बोलो? मुझे क्या पदा साफ, मैं बेक का सुरुख सर, ऐसे नहीं माने गई हैं, एक जास, चल्ड, वाट? आपके स्कूल के बच्ची का शोषन हो रहा है, और लंबे आर्से से हो रहा है, लेकिना आपको कोई आइडिया नहीं, कौन रिस्पंसिबल है? देखें सर, हम अपने स्टुडेंट के सिगुरिटर का पूरा खयाल रखते हैं, हमें उनकी प्राबलम पता है, इसलिए तो हम उनकी रेगलरी कौन्सिलिंग करवाते हैं, देखें सर, आप जो कह रहे हैं, वो सुनके तो मैं खुद हैरान हूँ। हाँ सर जी, असमी आया करती थी पहले हैं, और तो आप वो यहाँ आने के लिए चालीसा भी रखती थी। चालीसा के 25 दिन पूरे हो गए, बस 15 बाकी हैं, अब आपको मेरी दादी को भी ठीक करना हैं, और हमें अमी भी बनाना हैं। फिर अचानक से उसने यहाँ ना छोड़ दिया। यहाँ ना छोड़ने की कोई और वज़ा तो नहीं बजारी जी। कोई और वज़ा? मैं कोई समझा नहीं साहब। उस बच्ची का एक लंबे समय से शोशन हो रहा था। इसका दोशी वो भगवान को मानती है। तो इसके दोशी का आपसे या पर यहाँ पर रहने वाले किसी और से कोई लेने देना तो नहीं है। यह यह कैसी बात आप कर रहे है। यहाँ पर ऐसा कोई नहीं है। और यह बगवान का गर है। बगवान का घर है तो भुटन है, इसको उदोशी बता रही है सर असमी को देखके, मुझे कभी ऐसा है नहीं लगा कि उसके साथ कुछ ऐसा हो गा आपको नहीं लगा होगा, लेकिन कोई तो होगा, इसको इस बर में पता होगा सर अब ये में कैसे बता सकती है आप असमी की ख्लास टेचर है, आप इतना तो जानती है होगा, कि ऐसी कौन सी फ्रेंड है, जिसके असमी काफी क्लोज है असमी आपकी बेस्ट फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड तो एक तुर से सब कुछ शेर करते हैं ना असमी ने कभी आपको बताया कि उसके साथ कुछ गालत हो रहे है, नहीं, नहीं अकर मुझा कुछ नहीं पता मैं ये श्रका ये मुनी जिरो को छुपा रही है, पता करो, मेरा श्रक इतना साही देखते ही देखते ख़बर चारों तरफ पहल गई पूरे देश में हलचल का महाल पैदा कर दिया था पुलीस तरशाएशन, हाई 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 पुलीस वालो काम करो, काम करो, काम करो लेकिन सबाल ये था कि इतना सब सेने के बावजूद अस्मी चुप क्यों थी और वो कॉलर कौन था जिसको पुलिस अस्मी का शुपचिन तक मान रही थी और अगर वो शुपचिन तक था तो फिर वो सामने क्यों नहीं आ रहा था देखे अपना नाम तो मैं आपको नहीं बता सकता और वो कौन था जिसके बारे में गणेश ने बताया था इन सभी कड़ियों को जोड़ने के लिए पुलिस अब कौशल की पहली बीवी सरिता से भी मिलना चाहती थी पिशले बारा साल से मैंने कौशल की शकल तक नहीं देखी और उसके बीवी और बेटी से मेरा कोई लेना देना नहीं बच्चे ना होने के वज़ासे भी कौशल ने आपसे डिवोर्च लिया था इसी जलन में आपने कौशल का बदला उसके बेटी से तो नहीं लिया इतनी गई गुजरी नहीं हूँ मैं कौशल के मुझे छोड़ने की वज़ा फरीदा थी एक तरफ वो मेरे साथ रह रह रहा था और दूसरी तरफ उस फरीदा से इश्क लड़ा रहा था और वो फरीदा वो भी कुछ कम नहीं थी जैसे कौशल ने मुझे छोड़ा उसने भी अपने पती को छोड़ा था क्या इक कौशल से फरीदा की दूसरी साथी थी जी अब क्या पता बदला फरीदा के पहले पती ने लिया हो और शक आप मुझे पर कर रहे है ये फरीदा का पहला पती कौन था हाँ साहब कौशल जी की तरह मैं भी अपने पहले रिष्टे से तंग आ गई थी जुबेर मेरे साथ बहुत मारपीट करता था भागने की कोशिश की न तो तेरे पैर काड़ दूगा मैं पैर क्यों गला ही काड़ दो न बड़ी मुश्किल समय ने जुबेर को छोड़ा तो छोड़ने के बाद आप लोगों को कभी ऐसा नहीं लगा कि जुबेर इसका बदला ले सकता साब बारा साल पुरानी बाते हैं पर जुबेर आया था हमने आपके घर के सामने जो इस्तरी वाला गनेश उससे पूछा उसने कंफरम किये हमने उसे जुबेर की फोटो दिखाई उसने बता है कि यही वो शक्स है जो उससे पूछताच कर रहा था अब इतने सालों बाद जुबेर यहां क्यों आया होगा और वो आपकी बेटी अस्मी उसके बार में क्यों पूछ रहा था साहब मुझे नहीं मालुम गनेश ने उसको कब देखा लेकिन मैंने आखरी बार जुबेर को करीब साल भर पहले देखा था जब मैं अस्मी के साथ मार्केट से लौट रही थी लेकिन मैं उसे नजर अंदास करके चली गई उसके बाद मैंने जुबेर को कभी नहीं देखा जी, सर वहाँ तो मैं अपने काम से गया था मुझी तो पता भी नहीं था फिरिदा वहाँ रहती है अचानक मेरी नजर उस पर पड़ी लेकिन लेकिन तू खिर भी वहाँ गया सर मैंने काest के सिलसले में वहां बार बार जाता रेता हूँ अगली बार जब गया तो मैंने उस लड़की को देखा तो मैंने उसके बार में पूछ लिया सिर्फ पूछा है NUR तोने कोशल और फ्रीदा से बदला लेने कलिए कि उनकी बेटी अस्मी के साथ दुश्करम करने का प्लान भी बनाया है कैसी बात करें सर जिस दुश्करम का इलजाम आप मुझ पर लगा रहे हैं कौशल तो उसे मेरी बेटी समझता है तेरी बेटी हाँ सर अगर उसमें बच्चा पैदा करने की हमत होती न तो पहली बीवी से कर लेता सर आप पेकार करेजा मुझ पर लगा रहे हैं सर मैं तो आज भी अनात का बाप बनके बच्चा गोध लेने की कोशिश कर रहा हूं साब कौशल जी ने कभी ऐसा शक नहीं किया मुझ पर अब तो मुझे भी पक्का लग रहा है कि जुबेव हमसे बदला लेने के लिए ऐसी बाते कर रहा है जुबेव हमको घुमा तो नहीं रहा उठा के तोड़े सरो सर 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 असमी की फ्रेंड मुनी के बारे में हमने पता किया मुनी का उसके फादर के इलावा कोई नहीं पर सर कुछ दिन पहले तक असमी मुनी के घर में आया जाय कर दी थी देकिन अभी नहीं आती तुम कहना चाहते हो कि मुनी अगर कुछ चुपा रही है तो अपने फादर की वैसे चुपा रही है मैं स्कूल जाओंगी तो पोलिस अंकल फिर से वही सवाल पूछेंगे स्लब में स्कूल नहीं जाओंगी पापा नई मुनी तुम स्कूल जाना नहीं चुड़ सकती तुम्हें डर्णना नहीं है हिमत से काम लेन है समझी सर मुनी ऐसा कुछ भी नहीं जानती जैसा कि आप सोच रहे है आप भेकारें बच्ची को परिशान करेंगे सर प्लीज सर आप बच्ची को परिशान करेंगे सर प्लीज सर आम बच्ची को परिशान नहीं करेंगे तुम से पूछें में मुनी क्या जानती है क्या मतलब सर बच्ची के दुष्करम का केज और वो बच्ची यहां अग्षार आती जाती थी तो तुम पर भी शक करेंगे ना क्या बोलगे सर आप कैसी बात कर रहें सर मैंने खुद वो कांसलर मैडम को असमी के बारे हम बताया तो कांसलर को फोन तुम ने किया था आप असी पब्लिक स्कूल के बच्चों को ग्रुप कांसलिंग देने जाती है ना उस ग्रुप में एक बच्ची ऐसी भी है जिसका काफी लंबे टाइम से शोशन हो रहा है मैंने जान मुझ के अपना नाम नहीं बताय था क्योंकि मुझे लगा वो सब बाती उठेंगी तो फिर मुनी को भी आपके सवालों के जवाब देना होंगे सर इसका बुरा से पढ़ता हूस पहे मैं मैं नहीं जाता था सर तो मैं यह सब बाते किस ने बताई मुनी ने हाँ स अश्मिन और सिर्फ मुनी को ही वो सारी बाते पता ही थे अंकर इसमे मेरे बेस्ट्रेंड है लेकिन एक बार मेरे उससे कटी हो गई थी मुनी देख कितने सुन्दर जूतै है वा कितने सुन्दर है इसका कलर भी बहुत अच्छा है तेरे पापा ने दिलवाये तोफे ए मेरे पापा दिलवाएंगे मुझे मुनी तेरे पापा तुझे इतने महंगे जूते दिलवा सकते हैं लेकिन मेरे नहीं मंदिर के भार मेलेते मंद किया कि वह पहन लो तो पहन के आ गई तुने चोरी कि मेरे बापा कहते हैं जो बच्चे चोरी करें, उसे दोस्ती मत करना. मुनी, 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 प्लीज मुने माफ कर दे, मुझसे कटी मत हो, तेरे लाव मेरा और कोई दोस्त नहीं है. अगर तु मुझे अपना दोस्त मानती है, तो प्रॉमिस कर. आज के बाद ना तो चोरी करेगी, और ना ही जूट बोलेगी. रॉमिस. आश्मी मेरे साथ बहुत खुश थी, पर आचानक से वो अपसेट रने लगी. आश्मी, तु ने तो बोला था, तु मेरी बेस्प्रेंड है, और तु तो अज कर मेरे साथ खेलती भी नहीं है. अगर मैं खेलती हूँ, तो मुझे दर्द होता है. दर्द होता है? कहाँ? तु मुझे प्रॉमिस किया था, कि तु मुझे से कभी भी जूट नहीं बोलेगी. बोलना कहाँ दर्द होता है? फिर अस्मी ने अपनी तकलीफ के बारे में मुन्नी को बता है, और मुन्नी ने मुझे बता है. सब पहले तो समझ में यहाँ, मैं अस्मी की मदद कैसे करूँ. फिर मुझे ध्याना है, कि नंदिनी जी तो उसी स्कूल में काउंसिलिंग के लिए रेगुलर्ली जाती है. इसलिए सर, मैंने उनको फोन करना ठीक समझा. मुन्नी आप और अस्मी बेस्ट फ्रेंड है न, तो बेस्ट फ्रेंड तो एक दुस्रे से जोट नहीं बोलते हैं. तो आप हमारे लिए अस्मी सिखबर फिर से पूछोगे, कि उसे एक तकलीप किस ने दी, कौन थे वो लोग? अस्मी ने इतनी सी उमर में क्या कुछ नहीं जहला? ये सोचकर किसी की भी रूप काप जाएं. लेकिन पुलिस के लिए अभी ये पहली थी कि अस्मी के गुनेगार आखिर कौन थें? बैठाओ मैडम, आप मुझे यहां पर क्यों लेकर रहा है? आप मुझे पनिश करने वाली है? नहीं अस्मी, मैं आपको पनिश नहीं कर रही हूँ. मुझे आप से कुछ बात करनी है. आपके बाद बाकी बच्छों से भी बात करूँगी. और आप से पहले, क्योंकि आप स्पेशल हो मैं स्पेशल हूँ. इसलिए तो बुलाया है. अचा, अभी एक गेम खेलेंगे. रेडी? ठीके, मैं जो भी क्वेस्टिन पूछती हूँ, उसका फटा-फट जवाब देना है. दोगे? आपका फेवरेट क्या है? चोकलेट क्या है? चोकलेट. डैडी या ममी? अमा. फेवरे आप जलेगा, करोंगे. अचा, अब आपका. मुझे बताने से डर रहे हो. हैंब? देखो, मैं आपको एक सीक्रेट बताती हूँ. अगर आप मुझे सब कुछ बता दोगे ना, तो मैं किसी को नहीं बोलूँगी और आप मुझे नहीं बताओगे, तो मुझे आपके मामी पपा से बात करना पड़ेगा नहीं मैडम, उनको मन बताना, उनको कुछ भी मन बताना तो आप मुझे बता दो, वो कौन है? असमी, जैसे स्ट्राउंग हो के तुम ये दर्द सह रहे हो न, ऐसे स्ट्राउंग हो के मुझे उनका नाम बता दो नहीं तो मैं जा के बलू, बलू, बली, बलू, बली अंकल कौन है ये अंकल? कब से परिशान कर रहे हैं तुम्हें? क्लास सिफ से कहा रहते हैं? मुझे नहीं बता, तो दूसरे अंकल को पता है दूसरे अंकल? साब, बल्लू एक ही है साब, और वो जाता था बल्ली नाम का तो कोई भी नहीं है साब! पेटी साब, एक भी सौधा नी करवा पाता था, हालत इतनी खराबती साब, कि गर पे खाने के लिए नहीं होता था, ये लो, खा लो, और अपने अश्वाक सेट को भी बुला लो दावत पर, पैसा तो चाहिए ना साब, लेकिन पैसा देने के बजाए, वो अपना उधार कोशल तो भी, निकल गओ यहां से, निकल जाओंगा, और तुमसे पैसा भी नहीं मागूंगा, लेकिन उसके बदले में, तुमेह भी मुझे कुछ देना हो, साब जब मैने कोशल को आश्वाक के नियत के बार में बताया, तो वो ऐसे निकले थे, जैसे उसे मार ही डालेंग तु सेठ होगा इस दुकान का, लेकिन मेरी बीवी से ऐसे बोलेगा, तु तेरा थोबडा भी गाड़ दूगा, मैं, आरे, तु अपनी किसमक भी गाड़ रहा है, तेरको मैं सिर्फ उपर से पैसा ही नहीं दूँगा, तेरा सारा करजा माफ कर दूँगा, कोशल, गए थे म और उपर से मा की दवाई का खरचा, अरे, तो हाथ पर सलामत है ना आपके, कोई और काम क्यों नहीं डूड़ लेते आप, अरे, कोई और काम कैसे डूड़ू मैं, उन्होंने खुद से हार मान दी थी, और मैं उनसे हार गई, मुझे मजबूर कर दिया था साह, और जब अश के पास भेजने के लिए, कोशल असमी को भी हमारी गरीबी का वास्ता देने लगा साह, पेटा, तू रोज भगवान से यही मांगती है ना, कि दादी ठीप हो जाए, और हम अमीर बन जाए, हाँ, तो, दिखो, तुम हमारी कलोती उमाद हो, और तुम्हारा फर्ज है कि तु कर रही है, सही कर रहे है, तो अपना गुना चुपाने के लिए, उसे चिप रहने का नाठक भी कर रहा है, पर तुम्हें ये अंदाजा नहीं था कि अस्मी का दर्द बाटने वाली उसकी सहीली भी है, मुन्नी, जिसको अस्मी ने सब कुछ बता दी, उस मासूम बच्ची के जहन में तुमने जो उल्टी सी भरी, उसे मिटाना कि उतना मुश्किल होगा, इसका अंदाजा है तुमें जो तुम्हें, माँ उना उसकी, दोनों ने मिलकर उस बच्ची के जिन्दगी पर बाद कर दी ऐसे दुशकर्मों से जुड़े केसिस को लेकर हम सालों से अफसोस जता रहे हैं, कभी कैंडल मार्च निकाल कर तो कभी धरना दे कर हम ऐसे घिनोने आरोपियों को सक्स सक्स सजा दिलवाने की मांग करते हैं, और अदालत भी ऐसे आरोपियों के परती कड़ा रुख अपनाती है, लेकिन फिर भी ऐसे अपराद रुकने का नाम नहीं ले रहे हैं, लेकिन इस केस का सबसे हैरान कर देने वाला पहलू ये है, क कि वो सारी बातें सब के सामने लाकर उसने अपने पेरेंट्स का भरोसा तोड़ा है, इसलिए वो सोरी फील करती है, अब सोचे कि उस बच्ची को समझाना क्या आसान होगा, कि उसके माता पिता उससे कुछ भी सही नहीं करवा रहे थे, और मान लीजिए कि अगर एक उम्र क के बाद उसको ऐसास होता भी है कि उसके माबाप उसका शोशन कर रहे थे, तो उसके दिल पर क्या गुजरेगी? बच्च्पन में जब कुछे गलत शुरुवात से शुरू होता है, तो उसे फिर से सही और नई शुरुवात दे पाना हमेशा मुश्कल होता है, अब मैं अर्ग रहें, सुरक्षित रहें, जैएद!